अस्सलाम बच्चों लोग। तो जीके का पोर्शन मैं डिस्कस करूंगा, जीके इंडो का। तो ओवरऑल ये भी काफ़ी आसान आया है और एक्सपेक्टेड आया हुआ है, ठीक है। तो जैसे काफ़ी हम जो सोच रहे थे कि बहुत ज़्यादा अलग से आ जाएगा पेपर, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। जो पढ़ाया गया उसी में से आया और जनरल क्वेश्चन से आप गेसिंग से भी कर सकते हो, बहुत आसान क्वेश्चन है। तो बिना देर करे हुए स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है, Al Aqsa mosque which was in news recently is located in which city. सीधे सीधे है, अल अक्सा मॉस्क जो है वो कहाँ है, आपको पता है जेरूसलम में है, ठीक है। और इस्लाम का पहला काबा भी है, ठीक है, ये भी बता चुके थे। तो इसका सही आंसर क्या है आपका, बी ऑप्शन जेरूसलम, ठीक है। मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, रेड कलर ले लेता हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा है बी ऑप्शन जेरूसलम, ठीक है। तो आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following former Japanese Prime Minister was assassinated in 2002? 2020 की, वो, 22 की बात हो रही है यहाँ पे, जो है थोड़ा सा ये मिस्टेक है, ये 2022 है क्वेश्चन में, ठीक है। तो रिसेंटली Current Affairs का क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही एक्सपेक्टेड क्वेश्चन था। तो वो कौन थे Japanese prime minister? Shinzo Abe. Shinzo Abe right answer हो जाएगा, काफ़ी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन था ये भी। Next question, the US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi was in news because of her visit in August 2022 to, तो ये कहाँ से थे, ठीक है, कहाँ को इनको, कहाँ इन्होंने विजिट करी थी, तो इन्होंने करी थी ताइवान में विजिट, ठीक है। काफ़ी फेमस थे और स्पीकर हैं ये, यूएन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए थोड़ा सा डीप हो सकता है, कह सकते हैं आप। Which one of the following fundamental rights is also available to foreigners in India? देखो कुछ राइट्स जो है, मतलब सारे राइट्स जो है इंडियन सिटीजन के लिए, लेकिन कुछ राइट्स जो है वो फॉरेनर्स के लिए भी हैं। तो फॉरेनर के देखो आर्टिकल 15 दिया हुआ है, prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, ये इंडियन सिटीजन्स के लिए। Equality of opportunity in matters of public employment, ये भी इंडियन उसके लिए है, सिटीजन के लिए। ट्वेंटी फिफ्थ फ्रीडम ऑफ रिलीजन, ये वाला जो है क्वेश्चन, ये वाला जो है, ये है आंसर आपका करेक्ट आंसर। तो यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर आर्टिकल 25 है, ठीक है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, ये फॉरेनर्स को भी राइट दिया गया है, ठीक है। तो <clears throat> ये भी आ, मतलब बहुत ज़्यादा कह सकते हो कि ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा डीप पॉलिटी में है, तो वो आप ये देख सकते थे। तो जीके जो अनएक्सपेक्टेड, वहाँ पे अगर चार पांच क्वेश्चन भी हैं तो अच्छा आप कर पा रहे हैं तो वो ज़्यादा बड़ी बात है। Next question, which of the following can a court issue for enforcement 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 of fundamental rights. देखो फंडामेंटल राइट्स को आ, मतलब लागू करने के लिए अगर वो कोई वायलेट हो रहा है तो क्या चीज़ इशू कर सकते हैं, ये भी थोड़ा, ये दो क्वेश्चन मैं डीप कहूँगा, पॉलिटी से डीप पूछा गया है। तो वो जो इशू करी जाती है रिट करी जाती है दोस्तों, रिट करी जाती है, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अब रिट जो हो गई हेबियस कॉर्पस होती है, है ना, आ, क्या नाम है, मैंडमस होती है, को वारंटो होती है, है ना, तो ये प्रोहिबिशन होती है, सर्शुआरी होती है, ये चार पांच टाइप की रिट्स होती हैं जो कि कोर्ट इशू कर सकता है फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स करने के लिए, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन ये वाले थोड़े से टफ थे पॉलिटी से। Next question, who is the author of the book Anand Math? Class में बिल्कुल बताया हुआ है आनंद मैथ किसने लिखी थी, तो ये लिखी थी बंकिम चंद्र चटर्जी ने। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका। बुक्स एंड ऑथर में मैंने आपको ट्रिक के साथ याद भी कराई थी काफ़ी सारी बुक्स, तो ये भी थी उनमें से। Next question, in which of the following states is black soil found? तो ब्लैक सॉइल सॉइल जो है वो कहाँ कहाँ पाई जाती है? देखो मध्य प्रदेश में भी है, कर्नाटक में भी है, तो यहाँ पे ऑप्शन गुजरात दे रखा है, गुजरात में भी है, तो करेक्ट ऑप्शन जो होगा ब्लैक सॉइल का वो होगा गुजरात का, ठीक है। बाकी और कोई ऑप्शन इसमें मैच नहीं कर रहा, तो गुजरात है, मध्य प्रदेश है, कर्नाटक है, तो यहाँ पे गुजरात सही आंसर हो जाएगा आपका। Next question, which one of the following is a rabi crop? देखिए ये भी क्लास मैंने आपसे बोला है रबी क्रॉप और खरीफ क्रॉप की एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, वहीं से क्वेश्चन है, ठीक है। आ, बाकी सारी देखो राइस खरीफ है, मिलेट्स भी, कॉटन भी, तो बस एक क्या बची हुई, ग्राम। ग्राम जो है वो क्या है, रबी क्रॉप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन था ये भी। The term butterfly stroke is referred to in which sport? Games and sport मैंने आपको बताया था, आपसे टर्म्स भी पूछी जाती हैं। मैंने ये भी डिस्कस किया है कि जैसे कि फ्री हिट किस में होती है, है ना, और ड्यूस टर्म किस में होती है, एल बी डब्ल्यू, तो बटरफ्लाई किस में होती है, बहुत कॉमन टर्म है। तो बटरफ्लाई जो एक टाइप होती है स्विमिंग की, स्विमिंग की टाइप होती है, ठीक है। आसान क्वेश्चन है ये भी। Next question, Rakesh Jhunjhunwala who passed away recently was associated with which profession? Rakesh Jhunjhunwala सब जान रहे होंगे स्टॉक मार्केट से रिलेटेड है ना, पैसों वैसों का ये सब लेन देन, तो आप अंदाज़ा भी लगा सकते थे, इसका आंसर है इन्वेस्टर, इन्वेस्टर थे ये, ठीक है। मैं आपको पहले ही बताया था जो रिसेंटली पास्ड हुए हैं और मतलब डेथ हो गई है जिनकी और इंडियन है, तो वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं question. Next question, on the occasion the treaty of Hudaibiya rumour was spread of the death of which companion? तो सुलह हुदैबिया के वक्त कौन से सहाबी थे आ, जिनकी डेथ का र्यूमर उड़ गया था? तो जो सुलह हुदैबिया थे तो उस वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा था और उनको वहाँ पर डिटेन कर लिया था। तो वहाँ से फिर आ, दुश्मनों ने ख़बर फैला दी थी कि उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की डेथ हो गई है। तो सही आंसर आपका हो जाएगा डी ऑप्शन, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। D option is the correct answer. Next question, the title Al Farooq is associated with which सहाबी? तो अल फारूक का टाइटल उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास है, ठीक है, उमर बिन फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ठीक है। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है ये भी।
Next question, who experimented with the control of the markets. ये आपको मैंने बार बार बताया कि अलाउद्दीन खिलजी ने मार्केट कंट्रोल पॉलिसी दी थी, सेम वही घुमा फिरा के क्वेश्चन वही है। मार्केट रिफॉर्म्स, लैंड रिफॉर्म्स और मिलिट्री रिफॉर्म्स किए थे, तो सीधे सीधे कंट्रोल ऑफ दी मार्केट्स सीधे सीधे क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने दिया था, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका। Next question, the founder of Sayyid dynasty was. आपको भी ये भी बताया हुआ क्वेश्चन था कि सैयद डायनेस्टी से अगर क्वेश्चन आएगा तो सिर्फ और सिर्फ यही आएगा, who was the founder of Sayyid dynasty, और वही रखा हुआ है क्वेश्चन आपके सामने, खिज्र खान। खिज्र खान जो थे इन्होंने सैयद डायनेस्टी को फाउंड किया था। बहुत आसान क्वेश्चन है। Next question, Madrasatul Uloom in Aligarh was founded by Sir Syed Ahmad Khan in the year. बहुत आसान और ये भी बताया हुआ है एक्सपेक्टेड कि पहले जो, अ, मदरसा कायम हुआ वो 1875 में कायम हुआ मदरसतुल उलूम नाम से, फिर 1877 में एम ए ओ कॉलेज बना और फिर 1920 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना। तो इसका करेक्ट आंसर आपका होगा बी ऑप्शन 1875। Next question, the battle of Plassey was fought in the year. देखिए मैंने, अ, मॉडर्न हिस्ट्री से बोला कि इस टाइप के क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है ना, जैसे कि बताया था गवर्नर जनरल या बैटल्स वगैरह, Rowlatt Act, Gandhi Irwin pact, Quit India movement या ऐसी वाली आपको बैटल्स वगैरह याद कर लेनी थी। द बैटल ऑफ प्लासी, तो ये कब हुई थी? ये हुई थी आपकी 1757, तो ये हुई थी ट्वेंटी थर्ड जून, ट्वेंटी थर्ड जून अगर मैं एग्जैक्ट डेट की बात करूँ, ट्वेंटी थर्ड जून 1757 में, ठीक है, बैटल ऑफ प्लासी। तो ऑब्वियस क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है। The Victoria School was established by Sir Syed Ahmad Khan at, तो विक्टोरिया स्कूल जो है सर सैयद अहमद खान ने कहाँ स्टार्ट किया था? तो इसका सही आंसर है आपका, आ, गाजीपुर। गाजीपुर में, आ, विक्टोरिया स्कूल फाउंड किया था। मुरादाबाद में उन्होंने किया था गुलशन स्कूल, ठीक है। तो ये आपके नॉलेज के लिए मैं बता दूं, मुरादाबाद में जो, आ, लॉन्च किया था वो गुलशन स्कूल किया था और गाजीपुर में किया था विक्टोरिया, ठीक है। Next question, the Comrade an English weekly was launched by. Comrade जो है न्यूज़पेपर, ये आपको बताया गया था किसने चलाया था, मोहम्मद अली जौहर ने, जिसकी लैंग्वेज क्या थी, इंग्लिश, ठीक है। तो Mohammad Ali Jauhar will be the correct answer for this. Next question, Tipu Sultan succeeded to the throne of the kingdom of Mysore in the year. बिल्कुल नोट्स का क्वेश्चन है, आपको मैंने बताया था हैदर अली ने, अ, सेकेंड एंग्लो मैसूर वार जो हुई थी उसमें वो ज़ख्मी हो गए थे और डेथ भी हो गई थी, और टीपू सुल्तान ने वही वार कंटिन्यू करी थी 1782 से, और वो, अ, थ्रोन पे किंगडम, अ, किंगडम ऑफ मैसूर पे थ्रोन पे बैठे थे, तो वो 1782। अगर किसी ने वो पॉइंट बहुत ध्यान से सुना होगा, नोट्स में लिखा होगा, तो वो बिल्कुल सही करके आएगा 1782, बिल्कुल एक्सपेक्टेड और कराया हुआ क्वेश्चन है।
Next question, who among the following was the leading disciple of Khwaja Moinuddin Chishti रहमतुल्लाह अलैह? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के लीडिंग डिसाइपल में से कौन थे? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, जो जिन्हों जिनके नाम पर कुतुब मीनार भी है, क्योंकि निज़ामुद्दीन औलिया बाद में आए हैं, ठीक है, और ये भी हैं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो होगा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, ठीक है। तो ये थे आपके जीके का पोर्शन और बहुत ही आसान क्वेश्चन है, एटलीस्ट पंद्रह सोलह क्वेश्चन, कुछ नहीं तो बारह से पंद्रह क्वेश्चन आप आराम से एग्जैक्टली कर सकते थे और कराए हुए क्वेश्चन आए तकरीबन पूरे। तो ये था मेरा पोर्शन, आई होप कि आप लोगों ने अच्छा किया हो और अच्छे मार्क्स लेकर आए।